नमस्कार श्वागत है आपका हमारे गुरुजी में बात करते हैं सिंग रासी के जात्कों का कैसा रहने वाला है जनवरी फरवरी मार्च का महिना वरस 2019 के अंदर तो हम आपको बोलता दें वरस 2019 के अंदर जनवरी का महा उत्तम रहने वाला है सिंग रासी के जात्कों के लिए लेकिन अपने दाइने अंग पर कोई भी परकार की चोट लग सकती है दाइने पाओं में और दाइने हाथ में तो आप संभल कर चलें और संभल कर हर कारे करें ताकि आपको किसी परकार की चोट ना लगें जनवरी का माँ आपके लिए उत्तम होगा और आपको नया रोधगार भी प्रारम करने का आउसर मिलेगा आपको जनवरी के महा में 14 जनवरी के बाद ही नए कारे करने चाहिए और 14 जनवरी के बाद नए कारे करने का योग भी आपके जीवन में बन रहा है हर्स उल्ला सम्मदित परोग्रामों में आपको ना पढ़ सकता है जिसके अंदर आपको अनेक परकार से खोशियों में सम्मलित होने का मौका मिलेगा परोधी का मेहिना भी आपके लिए उत्तम रहने वाला है वर्ष 2019 का और आपके जीवन में बड़ी कुस्कवरी मिल सकती है परवरी के माह में मार्च में आपको जादा मेहनत करनी पर सकती है लेकिन काम्याभी आपको जरूर मिलेगी पिछले वरस जो कारे आपने अधूरे छोड़ दी थे या फिर आप जिन कारियों की तरफ अपना होशला तोड़कर नहीं कर पाए थे निश्चिन रूप से आप मार्च के माह में कर पाएंगे आपको नया रोजगार, नया बिजनस और नई कोई भी चीज आपको मार्च के माह में उपलब धो सकती है आपको प्रोपर्टी सम्मदित अगर कोई नई चीज लेनी है या फिर बेचनी है, खरीदनी है, कुछ भी ऐसा करना है तो मार्च का महिना आपके लिए उत्तम होगा और मार्च के माह में यह आप यह फैसला ले सकते हैं अगर आपके जिवन में कोई भी परकार की और बड़ी समस्या आ रही है तो उस समस्या का समाधान जानने के लिए आप अपनी निश्चित जनम डेट और जनम समय और जनम स्थान हमारे कॉमेट बोक्स में डाल दें आपको कुंडदी के हिसाब से भी जबाब दे दिया जाएगा आपके परशन का और आपको ये परशन बिल्कुल नीसुलक रहेगा आपके लिए ये जो प्रोसेस्टर है बिल्कुल नीसुलक रहेगा आपके जीर में आ रही प्रतेग परकार की समश्या का समाधान के लिए आपको सनी मंदिर के अंदर भगवान सनी की परतिमा पर सर्सों का तेल जड़ाना चाहिए और सर्सों के तेल से हो सके तो भगवान सनी को अवशेक भी करा दें ये तो था पहले तीन माह का रासी फल जनवरी फरवरी मार्च वर्ष 2019 सिंग रासी के जातकों का अगले तीन माह का रासी फल जानने के लिए आप हमारे चैनल के निचे दिएगे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाएं और घंटी का आइकन भी दबादें ताकि अगल नए साल पर जैस्याराम जैसरीकिष्णा धन्यवाद